हेलो नमस्कार friends, AK classes Jaipur online platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हम BSTC परीक्षा 2023 के लिए राजस्थान GK के टॉप मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। इनमें से आपको एक क्वेश्चन भी नहीं छोड़ना है, सबको अच्छी तरीके से याद कर लेना है या अच्छी तरीके से रट लेना है। तो आज हमारी ये 16 नंबर की क्लास है, तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, राजस्थान की शिक्षा नगरी किसे कहा जाता है? उदयपुर, अजमेर, भरतपुर और कोटा। तो राजस्थान की शिक्षा नगरी किसे कहा जाता है? कोटा को, कोटा को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाकर की पहाड़ियाँ किस जिले में स्थित हैं? जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर और सिरोही। तो बाकर की पहाड़ियाँ किस जिले में स्थित हैं? सिरोही जिले में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? जयपुर है, भरतपुर, भीलवाड़ा, अजमेर। तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई भीलवाड़ा जिले में होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मैसा का पठार कौन सा दुर्ग स्थित है? मतलब मैसा के पठार पर कौन सा दुर्ग स्थित है? तारागढ़, कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, लोहागढ़। तो मैसा के पठार पर कौन सा दुर्ग स्थित है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दोस्तों यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। राजस्थान में सर्वाधिक बीहड़ भूमि किस जिले में है? उदयपुर, सिरोही, कोटा और धौलपुर। तो सर्वाधिक बीहड़ भूमि धौलपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? बाड़मेर, बीकानेर, जैसलमेर, अलवर। तो राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? बीकानेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी रेखा थार के मरुस्थल को दो भागों में बांटती है? 25 सेंटीमीटर, 55 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर, 70 सेंटीमीटर। तो कौन सी रेखा थार के मरुस्थल को दो भागों में बांटती है? 25 सेमी रेखा, 25 सेमी रेखा दो भागों में बांटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? कोटा, उदयपुर, अलवर और बांसवाड़ा। तो मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन बांसवाड़ा जिले में होता है। दोस्तों आपको सभी खनिजों के उत्पादन कहाँ पर होते हैं, किस ज़िले में होते हैं, ये आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। इनमें से एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा आपके में, जैसे मैंगनीज का बांसवाड़ा में, फेल्सपार का कहाँ पर होता है, या जिप्सम, फास्फोरस, ये सब के याद कर लेने हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, जांगल प्रदेश किस जिले का प्राचीन नाम था? उदयपुर, बीकानेर, बाड़मेर और सिरोही। तो जांगल प्रदेश बीकानेर जिले का प्राचीन नाम था, मतलब जी बीकानेर को प्राचीन नाम जांगल प्रदेश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस किस नदी का उद्गम छोटी सातड़ी प्रतापगढ़ से होता है? चंबल, माही, जाखम, बनास। तो कौन सी नदी का उद्गम छोटी सातड़ी प्रतापगढ़ से होता है? जाखम नदी का। अगला क्वेश्चन है हमारा, लसाड़िया का पठार किस जिले में स्थित है? उदयपुर, कोटा, जैसलमेर, भरतपुर। तो लसाड़िया का पठार कहाँ पर स्थित है? उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान का पहला गौ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चौमू, नापासर, शाहपुरा और नसीराबाद। तो राजस्थान का पहला गौ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? नापासर में। और यह कहाँ पर है? बीकानेर, बीकानेर। अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? भीलवाड़ा, अजमेर, चूरू, उदयपुर। तो सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कहाँ पर है, कौन सा है? उदयपुर जिला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। राजस्थान में राज्यसभा सीटों की कुल संख्या है दस, बीस, तीस, चालीस। तो कितनी है? दस है। राज्यसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? दस। अगला क्वेश्चन है हमारा, फेल्सपार का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? जयपुर, अजमेर, कोटा, प्रतापगढ़। तो फेल्सपार का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो फेल्सपार का सर्वाधिक उत्पादन अजमेर जिले में होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट, राजस्थान की उड़न परी किसे कहा जाता है? हमीदा बानो को, मंजू राजपाल को, नम्रता भट्ट को, नगेंद्र बाला को। तो राजस्थान की उड़न परी हमीदा बानो को कहा जाता है। किसे? ये कहाँ की है? जयपुर की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ पर स्थित है? इसमें क्वेश्चन में खंडपीठ पूछी है। उदयपुर, भीलवाड़ा, अजमेर, जयपुर। तो राजस्थान उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ पर स्थित है? जयपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राज कर्क रेखा राजस्थान में कितनी लंबाई है? मतलब कर्क रेखा की राजस्थान में कितनी लंबाई है? 26 किलोमीटर, 40 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 60 किलोमीटर। तो कर्क रेखा की राजस्थान में 26 किलोमीटर लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अजान बांध किस जिले में स्थित है? अजमेर, सिरोही, जयपुर, भरतपुर। तो अजान बांध भरतपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिनेत्र गणेश मंदिर किस जिले में स्थित है? अजमेर, सिरोही, कोटा, रणथंभौर। तो त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहाँ स्थित है? रणथंभौर, सवाई माधोपुर में स्थित है। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर अगर आप यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है। और हमारी चैनल की जो playlist में ये सोलहवें नंबर की क्लास है, इससे पहले पंद्रह क्लास और ले चुके हैं हम, उनको पूरी को वॉच करना है। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।